उत्तरप्रदेश में आदित नाज जी की राज में वंचित समाज, सोसित समाज, समाज के गरीब तबके के खिलाफ दरिंदगी, हैवानियत, गुंडागर्दी की खुली छूट मिली हुई है और एक नहीं अनेक घटना हैं जिसके गवाह आप लोग भी हैं और पूरा उत्तरप्रदेश है लेकिन जो प्रयागराज की घटना हुई 24 तारीक को वो घटना आप सुनेंगे और जानेंगे तो आपकी रूह काम जाएगी आजादी के 75 साल के बाद जब भारती जनता पाटी पूरे देश में संविधान दिवस मनाने की नौटंकी कर रही है तो समाज के जिस अंतिम आदमी को हमारे देश का संविधान पूरे अधिकार के साथ जीने का हग देता है उसके साथ ऐसी दरिंदगी ऐसी हैवानियत ऐसा वहसीपन जिसको आप सुनेंगे तो आपकी रूह काम जाएगी मैं कल गया था प्रयागराज उस परिवार से मिलने के लिए एक परिवार के चार लोगों की हत्या कर दी गई पूरे परिवार को साफ कर दिया गया पिता की हत्या हो गई मा की हत्या हो गई बेटा जो बोल नहीं पाता था मूग था बधिर था उसकी हत्या हो गई दिव्यांग था और वेटी जो नाबालिक थी उसके साथ गैंग रेप करके उसकी हत्या कर दी गई मैं उनके परिवार से मिला उनके भाई क्रिश्चन भारतिय जी फौज में काम करते हैं वो देश की सेवा कर रहे हैं उनकी पत्नी कह रही थी कि मुझे भी खत्रा है क्योंकि पती यहां रहते नहीं मेरे साथ भी कल को कोई घटना हो सकती है और ये पूरी घटना आदितनाज सरकार के प्रसासन पुलिस वालों की लापरवाही और गुंडों और अपराधियों के प्रसासन के साथ मिली भगत के कारण ये पूरी घटना हुई है और ये बात मैं क्यों कह रहा हूँ इसी परिवार के साथ 2019 में मारपीट की घटना होती है F.I.R. दर्ज होती है बड़ी मुश्किल से दो साल हो गए आज तक चारसित फाइल नहीं हुए अपराधियों के खिलाब दो साल हो गए 2020 में फिर इसी परिवार के साथ मारपीट होती है और बहुत ही गरीब सामाने परिवार के लोग मजदूरी करते है 2020 में फिर मारपीट होती है फिर कोई कारवाई नहीं होती 2020 में सितंबर के महीने में इसी परिवार के साथ फिर मारपीट होती है और हपते भर लगातार परिवार गिर गिराता है रोता है हमारे मामले में कारवाई कीजिए मुकदमा दर्ज कीजिए और मीडिया के प्रयास से अस्थानिय लोगों के प्रयास से जब दबाव बना तब उसमें F.I.R. होती है सितंबर के माईने में और तब से लेके 24 नमंबर तक लगतार वो लोग नयाय की गुहार करते रहे अपरादियों के खिलाफ कोई कारवाई नहीं हुई पुलिस वाले उनके साथ मिलकर अपराद कराने में बढ़ावा देते हैं और फिर 24 नमंबर के दिन ये बीभत्स कांड हुआ जहां पर एक नाबालिक बेटी के साथ गैंगरेप होता है एक दिव्यां का गला घोट के मार दिया जाता है और उसके माबाप को हत्या कर दी जाती है निर्वम तरीके से ये हाथरस कांड से भी ज़्यादा भयानक भयावा और बीभत्स कांड है लेकिन आपको जानकर अपसोस भी होगा दुग भी होगा कि कितनी संवेदन हीन सरकार है हमारी कि अब तक आदित नाज जी ने परिवार से बात नहीं की उनके भाई फोजी से बात नहीं की अब तक वहाँ सरकार का मुख्य मंत्री तो छोड़िये कोई मंत्री भी अब तक नहीं गया सरकार का कोई बड़ा अधिकारी भी जाके भरोसा दिलाने के लिए तैयार नहीं हुआ उसकी एक मात्र वजा है एक मात्र वजा है उत्तर प्रदेश में आधित नाथ की सरकार जातिय विद्वेस की भावना से काम कर रही है जातिया देखकर वहां नयाए दिया जाता है किस जाती को हो उसके हिसाब से तुमको थाने से नय मिलेगा पुलिस से नय मिलेगा प्रसासन से नय मिलेगा अगर उनको सूट करता है तो नय मिलेगा सूट नहीं करता है तो डैल नहीं मिलेगा हमें याद जै प्रकास पाल की पूरे प्रसासन के सामने हत्या कर दी गई बलिया में हमें याद संजीत यादों का अप्रहण करने के बाद पुलिस वाले फिरवती दिलाते हैं उसी परिवार से 30,00,00 रुपे और बाद में उसकी हत्या कर दी गई खासरस का कांड हम भूले नहीं है प्रभात मिश्रा का फरजी इंकाउंटर नहीं भूले इंडरकांत रिपाठी का किस तरीके से SSP हत्या करवा देता है रंगदारी मांगता है वो नहीं भूले हम नहीं भूले हम मनीज गुपता को किस तरीके से PULIS ने पीट-पीट के मार दिया आरुन बालमीकी को पीट के ठाने में मार दिया जीते इंडर सिद्वास्तों को पीट के मार दिया अने को घटना है और ये जो कांड हुआ है इसमें परिवार एक साल से नहीं, दो साल से नहीं, तीन साल से लगातार न्याय की गुहार कर रहा था प्रसासन ने सुनवाई नहीं की और अपराधियों का मनोबल इतना पढ़ गया कि उन्होंने इस दरिंदगी की घटना को अंजाम दिया मैं इस मामले में मांग करता हूँ आदितनाच जी से कि कृपा करके खुद और अपनी सरकार को कुम्भ करन की नीन से जगाईए जागी और जानिये उत्तर प्रदेश में क्या हो रहा है जागी आदितनाच जी खाली भासर देने से और नफरत फैलाने से कुछ नहीं होता ये भी कोई 16 साल की लड़की गहने पहन के घूम सकती है ये घटना किस और इसारा कर रही है मतुरा में दरोगा की परिक्षा दे के एक बेटी अपने घर जा रही ते उसके साथ गैंगरेफ हो गया दिन दहारे और आप लोग इतनी बड़ी बड़ी बाते करते है उत्तर प्रदेश की कानून विवस्था बत से बत्तर हो चुकी है चोटी चोटी बच्चीयों के साथ महाँ बलातकार की घटना हो गए और आदित नाजी से मैं कहना चाहता हूँ अगर जरासा भी आपके अंदर शर्म है आपकी सरकार में जरासा भी शर्म है तो इस मामले में फास्ट्रेक पोर्ट बनाईए छे महीने के अंदर इस पूरे मामले की सुनवाई करिए और छे महीने में उन दुरदांत अपराधियों को फासी की सजा दी जाए आमादमी पार्टी ऐसी मांग करती है और इस मांग को लेकर कल पूरे उत्तर प्रदेश के एक एक जिले में आमादमी पार्टी जोरदार प्रदरसन करेगी और महामहिम रास्टपती को ग्यापन रा महामहिम रास्टपती के नाम संबोधित एक ग्यापन जिला प्रसासन को उत्तर प्रदेश में सौपेगी हर जिले में कल उत्तर प्रदेश के 75 जिले में ये प्रदर्सन होगा और मैंने इस पूरे प्रक्राण को लेके महामहिम रास्टपती जी से समय भी मांगा है और उनसे अपील की है कि वो इस प्रक्राण में हस्तक शेप करें उत्तरप्रदेश में आज जातियां देखके न्याय दिया जा रहा है कानून और सम्विधान का मजाक उड़ाया जा रहा है लोकतंत्र की गला घुट के हत्या की जा रही है और ये घटना जिसमें तीन साल से एक परिवार न्याय की मांग कर रहा था ये उसी का एक जीता जाकता उधारन है इसलिए मैंने महामहिम रास्टपती जी से समय मांगा है जैसे ही वो हमें समय देंगे मैंने मुलाकात किये है उस परिवार से और जाकर पूरी घटना के बारे में देश के रास्टपती महोदे को आउगत कराने का काम करोगा तर तीन साल से इनको परशान कर से क्या वज़े थी तीन साल से इनको मारा जा रहता गरीब लोग हैं और वो सब दवंग हैं अपराधी किस्म के लोग हैं कभी भी मारना कभी भी पिटना कभी मोबाईल चोरी में पकड़े जाना वो पुरा एक छोटा मोटा गैंग ऑपरेट करते हैं अस्थानी लोकल पूलिस के साथ उनका तालमेल है 11 लोगों के खिलाफ ये F.I.R. हुई है अभी उसमें से कई अभ्यूक्त पकड़े नहीं गए हैं ये F.I.R. की कापी है जिसमें 376D यानि की गैंग रेप का भी मुकदमा दर्ज हुआ है इन लोगों के खिलाफ वो नावालिक बच्ची जिसके साथ गैंग रेप किया गया उसका भी मुकदमा दर्ज हुआ है तो ये 14 ये 11 लोग हैं जिनके खिलाफ F.I.R. दर्ज हुई है कुछ लोग अभी नहीं पकड़े गए अभ्यूक तभी मैं इसमें मांग करता हूँ कि F.I.R. कोट बनना चाहिए और F.I.R. कोट में 6 महीने के अंदर सुनवाई करके ऐसी दरिंदगी की घटना को अंजाम देने वाले आपरादियों को फांसी की सजा मिलनी चाहिए हाँ ये बात कहते कहते बड़ा